Hello friends, welcome to your own channel ABC about English and this is Aparna. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक another exercise based on present continuous tense. Yes, हम करने वाले हैं आज PRESENT CONTINUOUS TENSE की एक्सरसाइज, जैसे कि आपकी स्क्रीन पर विजिबल है। सो विदाउट एनी डिले चलिए करते हैं start. So PRESENT CONTINUOUS TENSE का स्ट्रक्चर तो आप लोगों को पता ही होगा, और अगर नहीं पता है तो फटाफट जल्दी जल्दी देख लेते हैं। PRESENT CONTINUOUS का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट, देन हेल्पिंग वर्ब की जगह पर आता है इज, एम, आर, वर्ब की होती है आईएनजी फॉर्म, देन ऑब्जेक्ट। ठीक है, अगर ये क्लियर है तो चलिए करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट सेंटेंस है हमारा look Lalit is dash to school. यहाँ पर आपको देखिए इज दिख रहा है, दिख रहा है ना इज। तो हमारा सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है जब भी इज एम आर दिखे तो उसके बाद वर्ब की आनी होती है आईएनजी फॉर्म। तो देखिए वॉक है, वॉक्स है और वॉकिंग है। आईएनजी हमें यहाँ दिख रहा है थर्ड में, तो हम क्या लगाएंगे, आईएनजी लगाएंगे, वॉकिंग हो जाएगा। Lalit is walking to school. Look Lalit is walking to school. Lalit पैदल स्कूल जा रहा है, ठीक है, चल के जा रहा है। इस तरीके का सेंटेंस होगा। देखिए हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है व्हाट डैश ही डूइंग। अब आपको यहाँ पर डूइंग यानी कि आईएनजी फॉर्म दिख रहा है, आईएनजी फॉर्म दिख रहा है तो इज एम आर में से आएगा। अब यहाँ पर देखिए हमें एम तो नहीं दिया है पर इज दिया हुआ है और आर दिया हुआ है, तो क्या आएगा, सब्जेक्ट हमें ही है, सब्जेक्ट एज अ सब्जेक्ट ही है, तो ही के साथ क्या आता है, इज आता है। ठीक है, तो what is he doing, what is he doing, तो इज हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा यहाँ पर। अब देखिए जिनको भी इज एम आर का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है कि क-, किस सब्जेक्ट के साथ इज लगाएं, किस सब्जेक्ट के साथ आर लगाएं या एम किसके साथ आता है, तो मैं उनके लिए एक शॉर्ट नोट में बता रही हूँ कि आई के साथ लगेगा एम। ठीक है, ही, she, it और सिंगुलर नाउन जो होते हैं, एक नाउन होते हैं, उनके साथ इज लगता है। देन अगर दे, यू, वी और प्लूरल नाउन हो तो आर लगेगा। ठीक है, इतना क्लियर है, क्या लगेगा, आर लगेगा। नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ चलते हैं, dash is making her bed. अब देखिए यहाँ पर इज लगा हुआ है, आईएनजी भी आया हुआ है। इज किसके साथ लगता है आपको पता है, ही, she, it और सिंगुलर नाउन के साथ। तो यहाँ पर वी रॉन्ग हो जाएगा, आई रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि आई के साथ तो एम आना होता है, यहाँ अगर एम होता तो हम आई लगा सकते थे। तो क्या राइट चॉइस है हमारे पास, she. She is making her bed. अब यहाँ हर भी जो है ना, ये प्रोनाउन किसके लिए यूज किया गया है, शी के लिए यूज किया गया। इससे भी हम पहचान सकते हैं कि यहाँ पर क्या आएगा, शी आएगा। यहाँ अगर ही होता तो यहाँ हिज करते, ठीक है, उस तरीके से हम प्रोनाउंस का यूज करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करें तो Millie is dash her pets. Millie is dash her pets. Millie एक गर्ल है, हर उसी के लिए आया है, she she it हमने सुना होगा ना। ही क्या किसके लिए आता है? मेल के लिए आता है, फीमेल के लिए हर आता है, ठीक है। और इट किसके लिए आता है? नॉन लिविंग थिंग के लिए आता है। क्लियर है? ठीक है, अब बात करते हैं इज आया है वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगेगी, बट देखिए मुझे यहाँ पर तीनों ही आईएनजी दिख रही हैं, रीडिंग, फीडिंग, प्लेइंग। क्या आएगा? तो देखिए यहाँ पर जिसका सेंस बन रहा है ना सेंटेंस में वो आएगा। Millie is dash her pet, Millie is reading her pet, नहीं, पेट को वो रीड कैसे कर सकती है, ठीक है, नहीं, Millie is reading her pet नहीं होगा, Millie is feeding her pet होगा। फीडिंग, रीडिंग का मतलब पढ़ना होता है, फीडिंग का मतलब खिलाना होता है, प्लेइंग का मतलब खेलना होता है, ठीक है। तो खिला रही है वो, खाना खिलाना को क्या कहते हैं? फीड करना कहते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा? फीडिंग, ठीक है, फीडिंग यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करें तो दीज मैन, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ ध्यान दीजिए, दीज भी प्लूरल है, मैन एम ई एन भी प्लूरल ही है, यहाँ पर मल्टीपल मैन की बात हो रही है, ठीक है, क्योंकि एम ए एन मैन यानी सिंगुलर मेल, एक मेल की बात होगी, मैन की बात होगी, मैन होगा एम ई एन वाला, तो ये मल्टीपल है, ठीक है। तो हमने बात करी है जो प्लूरल नाउन होता है ना, प्लूरल नाउन उनके साथ आर लगता है। अब देखिए इज भी दिया है, आर भी दिया है, एम भी दिया है, तो क्या लगाएंगे हम? आर लगाएंगे। क्लियर हो रहा है ना? ठीक है, आर लगेगा। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। कोई भी डाउट हो आप comment section में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करते हैं तो are you dash to me, are you dash to me, ठीक है, are you talk to me, are you talks to me, are you talking to me, ठीक है, क्या सही होगा? यहाँ पर हमें दिख रहा है आर, आर दिख रहा है तो वर्ब की आएगी आईएनजी फॉर्म। आईएनजी फॉर्म मुझे ऑप्शन में से यहाँ दिख रही है तो टॉकिंग लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि है ही वो कौन सा टेंस? Present continuous tense, और कंटिन्यूअस टेंस की पहचान होती है वर्ब में आईएनजी फॉर्म, ठीक है ना। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करते हैं तो dash they trying to avoid me, dash they trying to avoid me. अब देखिए यहाँ पर ट्राइंग है, आईएनजी लगा हुआ है, ठीक है, उसके बाद इन्फिनेटिव है यानी कि टू का यूज करके वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है, ठीक है।
क्या वे मुझे अवॉइड करने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरीके का हिंदी होगा इसका सेंटेंस, ठीक है। नेक्स्ट हम अच्छा इज एम आर में से क्या लगाएं, हमने ऑलरेडी प्रीवियस जो स्लाइड है उसमें देख लिया था कि इज किसके साथ लगता है, एम किसके साथ लगता है और आर किसके साथ लगता है। ये जो दे है ना ये प्लूरल है, प्लूरल के साथ लगता है आर, ठीक है। Are they trying to avoid me. Next, dash are preparing for IELTS, dash are preparing, are किसके साथ लगता है, आई आर नहीं, I R कभी नहीं होगा, she are नहीं, she is होता है, we are correct, we are, we के साथ लगता है आर, तो we are preparing for IELTS. IELTS एक एग्जाम होती है इंग्लिश के लिए फॉरेन कंट्रीज में, अगर सेटल डाउन होना है या फिर वर्क परमिट से या स्टडी पर्पस जाना है आपको तो, ठीक है। Rohit is dash his book. अब देखिए रोहित मेल है, मेल के साथ हिज आया है, हमने ऑलरेडी पहले ही बात कर ली थी, ठीक है। इज आया है यहाँ पर, रोहित इज, आईएनजी फॉर्म आएगी, पर मुझे करंटली यहाँ पर देखिए, सो मुझे, अ, फिर से यहाँ पर तीनों ही आईएनजी मिल रही हैं, तीनों आईएनजी, तो तीनों तो करेक्ट हो नहीं सकते, तो सबसे ज्यादा सूटेबल जो वर्ड, जो सेंटेंस का प्रॉपर मतलब निकले, तो वैसा कुछ हमें आंसर में फिल करना है। Rohit is dash his book, Rohit is reading his book. Read तो कर ही सकते हैं बुक को। अच्छा, Rohit is feeding his book, वो अपने आप बुक को खाना तो नहीं खिलाएगा। प्लेइंग his book, वो अपने, अ, जो बुक है उसके साथ खेलेगा भी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे अप्रोप्रिएट जो है वो रीडिंग है, रीडिंग हिज बुक, ठीक, वो अपनी बुक पढ़ रहा है। That woman dash holding her baby. अब देखिए वुमेन है तो डब्ल्यू ओ एम ए एन ये सिंगुलर होती है, क्या होती है, सिंगुलर होती है, वुमेन के लिए सिंगुलर है, ठीक है। तो सिंगुलर वुमेन के लिए क्या आएगा, इज, एम और आर में से इज आएगा। हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, एम तो सिर्फ आई के साथ आता है, आर प्लूरल के साथ आता है, तो क्या लगा देंगे हम, इज लगा देंगे। इज होल्डिंग हर बेबी, ठीक है। कौन सा टेंस था, एनजी था, तो हमें इज एम आर में से लगाना था। ऑप्शन भी हमारे सामने दिए रखे हैं। Next, where are you dash next week, where are you, are है यहाँ पर, कहाँ आप कहाँ जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीक आप कहाँ जा रहे हैं, आर दिया हुआ है ऑलरेडी, वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगेगी। देख लेते हैं ऑप्शन में क्या क्या अवेलेबल है। गो है, गोज है और गोइंग है। आईएनजी मुझे सिर्फ कहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, तो हम क्या लगा देंगे, गोइंग, गोइंग। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा dash I solving it right, dash I solving it right, ठीक है। तो आई है यहाँ पर, ओके, आईएनजी फॉर्म भी दिख गई है, इज एम आर में से आएगा। इज आई तो हो नहीं सकता, एम आई होता है, तो हम क्या लगा देंगे, am I solving it right, क्या मैं इसे सही से सॉल्व कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ठीक है।
नेक्स्ट सेंटेंस है dash I am not giving you more money. ठीक, तो यहाँ पर देखिए एम दिख रहा है ऑप्शन में, दे, ही, सॉरी दे, शी और आई दिख रहा है। एम किसके साथ आता है? बिल्कुल बताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, आई के साथ आता है। I am not giving you more money. Next sentence है Urmila is dash with her doll. Urmila is, is आया है ना, इज आया है। अब क्या करेंगे, आईएनजी फॉर्म लगेगी, तीनों आईएनजी फिर से मुझे दिख रही हैं, पर डॉल के साथ वो रीड तो करेगी नहीं, उसे फीड, उसके साथ फीड नहीं करेगी, या प्ले सबसे ज्यादा है कि प्लेइंग, अप्रोप्रिएट जो लगे आपको वो यूज कर सकते हैं। Urmila is playing with her doll, ठीक है, विथ हर डॉल, उसके साथ क्या करेगी, प्ले करेगी। How dash you doing, doing क्या है, डूइंग आईएनजी लगा हुआ है, यू के साथ क्या आता है अब हमें वो देखना है हेल्पिंग वर्ब में से, is, are या एम, तो यू के साथ आता है आर, ठीक है। How, how are you doing, how are you doing, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है am I not dash good. Am I not, देखिए एम लिखा हुआ है, एम है तो आईएनजी फॉर्म आएगी, लुक है, लुक्स है और लुकिंग है, क्या लगेगा, लुकिंग। अब I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, उसी तरीके से आपको भी सॉल्व करनी है। He is dash the workshop, he is dash the workshop. अब यहाँ पे इज आया हुआ है, वर्ब की क्या लगेगी, आईएनजी फॉर्म लगेगी। मुझे ओपन दिख रहा है, ओपनड दिख रहा है और ओपनिंग दिख रहा है, आईएनजी इसी में है तो मैं यूज करूंगी ओपनिंग, ठीक। They dash riding on their horses, they dash riding, अब आईएनजी फॉर्म ऑलरेडी दिख रही है तो इज एम आर आएगा, इज एम आर आएगा मतलब कि तीनों ही आ सकते हैं क्या? नहीं, तीनों नहीं आ सकते। एज अ सब्जेक्ट हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि इज लगाएं, एम लगाएं, आर लगाएं। तो दे के साथ आर लगता है, ठीक है। They are riding on their horses. She isn't dash his call, she isn't answering, answering, ठीक है। क्यों आया आंसरिंग? क्योंकि इज है, इसके बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है, ठीक है। इजंट है तो ऐसा मत समझिएगा, is not का कॉन्ट्रैक्शन है ये, ठीक है, is not ही है वो, तो इज आया है तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी, ठीक है। अच्छा, ये सिर्फ PRESENT CONTINUOUS TENSE में आती है, अगर पैसिव सेंटेंस हो तो इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म भी आ सकती है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। Next sentence, you are dash with us right now, you are dash with us right now. अब ये जो क्वेश्चन है ना वो मैं आपके ऊपर छोड़ती हूँ, आपको आंसर देना है वो भी comment section में। देखते हैं कितने जो लोग हैं वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कर पाते हैं। You are dash with us right now, come आएगा, कैम आएगा या कमिंग आएगा, आपको बताना है, ठीक है। I am waiting for your answer.
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, see you.
So how was it? You like it? Right? Yippee! Comment us if you have any doubt. Don't forget to like, share and subscribe to our channel. We will meet in the next video. Goodbye.